हाई फ्रेंड्स मैं हूँ दिपाली दिपाली स्फूर रेसिपीज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे मैंगो डिलाइट जो बहुत ही स्वाधिश्ट और बहुत ही यूनिक एक स्वीट डिश की रेसिपी है जो आपको बहुत पसंद आएगी तो मैंगो डिलाइट बनाने के लिए हमने कढ़ाई में एक लीटर गाय का दूद ले लिया है दूद को हम उबाल लेते हैं पर आप देख सकते कि दूद जो है वो उबल चुका है फ्लेम को ओफ कर लेंगे और कढ़ाई को नीचे उतार लेते हैं तो यहाँ पर पांच मिनिट ह हो गये हैं कढ़ाई को हमने नीचे उतार लिया है और यहाँ पर हमने दो चमच नीबू का रस ले लिया है इसमें हम तीन चमच पानी डाल देंगे थोड़ा थोड़ा नीबू का रस डालते हुए हम दूद में से पनीर को अलग कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते कि दूद में से पनीर जो है वो अलग हो चुका है अब हम इसे चान लेते हैं चानने के लिए हमने यहाँ पर इस तरह की चलनी का यूज़ किया है आप चाहे तो कॉटन के कपड़े में भी इसे चान सकते हैं दो से तीन बार हम साफ पानी से पनीर को धो लेंगे ताकि इसमें से नीबू का खटापन है वो सारा चला जाएगा अब हम हलके हाथो पनीर को प्रेस करते हुए इसमें से एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकाल लेंगे और पनीर को हम ड्राइ कर लेते हैं इस recipe में आपको गाई के दूद का ही use करना है तो आपको result अच्छा मिलेगा तो दिखिए पनीर जो है वो अच्छे से dry हो चुका है अब हम इसे plate में निकाल लेते हैं पनीर को हमने एक plate में निकाल लिया है अब हम हलके हाथों पनीर को मसल लेंगे जब तक कि पनीर जो है वो इखटा नहीं हो जाए और एक dough के form में नहीं आ जाए तो यहाँ पर आप देख सकते कि पनीर जो है बिल्कुल चिपक भी नहीं रहा है और अच्छे dough के form में आ चुका है अब हम इसके चोटे-चोटे रजगुले तियार कर लेंगे इसी तरह से बाकी के रजगुले भी तियार कर लेते हैं और इसकी चाशनी बना लेते हैं चाशनी बनाने के लिए हमने कड़ाई में एक कप चीनी ले ली है यह 200 ग्राम चीनी है इसके साथ साथ हम 4 कप पानी डाल देंगे फ्लेम को तेज़ रखते हुए हम चाशनी को उबाल लेते हैं तो ये देखिए चाशनी जो है वो अच्छे से उबल चुकर यह फ्लेम को हमने हाई रखा है और एक एक करके हम रसगुले को चाशनी में डाल देंगे अच्छा रजगुला बनाने के लिए आपको एक चीज का जरूर ध्यान रखना है कि फ्लेम को तेज रखना है और जब अच्छे से चाशनी उबल जाए उसी समय हमें रजगुले को डालना है तो रजगुले जो है वो बहुत ही अच्छे बनकर तयार होंगे इसी तरह से बिना ढखके तेज फ्लेम रखते हमें रजगुले को पांच मिनिट के लिए पका लेते हैं तो देखी ये पांच मिनिट हो गए है रजगुले अच्छे फूल चुके हैं अब हम इसे हलके हाथों अलट पलट लेते हैं अब हम इसे ढखके 5-7 मिनिट के लिए तेज फ्लेम में और पका लेते हैं तो बाद 7 मिनिट हो चुके हैं और रजगुले जो है वो बिल्कुल तयार है फ्लेम को ओफ कर लेंगे और रजगुले को हम ठंडा कर लेते हैं अब हम mango flavor का custard तेयार करेंगे तो यहाँ पर हमने आधा लिटर फुल क्रीम दूद ले लिया है। यहाँ पर हमने दो चमच vanilla flavor का custard powder ले लिया है। इस custard powder में हम 4 चमच ठंडा दूद डाल देंगे। तो दिखिए custard powder की slurry जो है वह हमने तयार कर ली है। इस custard powder को हम दूद में मिला लेते हैं। ध्यान रहे जब हम custard को गरम करेंगे तब हम फ्लेम को low to medium ही रखना है वरना custard powder जो है वह तले से चिपक जाता है। और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। तो custard powder जो है वह दूद में अच्छे से मिल चुका है और यहाँ पर हम 4 चमच चीनी डाल देंगे। लगातार चलाते हुए हम दूद को गाढ़ा कर लेते हैं। तो देखिए 5-7 मिनिट में अब देख सकते कि दूद जो है वह अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। अब हम आदि चमच इलाइची का पौवडर दाल देंगे। इस रेसीपी में आप इलाइची का पौवडर का जरूर यूज करें। क्योंकि लिए इलाइची का पाउडर और मैंगो का जो कॉंबिनेशन है वो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा इस रेसिपी में मिला लेते हैं इसे और हम कस्टड को ठंडा कर लेंगे तो यहाँ पर कस्टड जो है वो ठंडा हो चुका है और यहाँ पर हमने एक कप यानि की दो आम से हमने मैंगो प्यूरी तियार कर ली है इस प्यूरी को बनाने में हमने नहीं पानी का यूस किया है नहीं चीनी का यूस किया है आप अपने मन पसंद कोई भी आम से प्यूरी तयार कर सकते हैं इसे मिला लेते हैं अच्छे से तो दिखिए mango flavor का custard जो है वो बिल्कुल तयार है तो यहाँ पर रजगुले जो है वो भी अच्छे से ठंडे हो चुके है अब हम हलके हाथों रजगुले को स्क्वीज कर लेंगे और इसको ले चलते हैं प्लेटिंग करने के लिए यहाँ पर हम आज इंडिविजूल सर्विंग कर रहे हैं तो पहले हम रजगुले को रखेंगे और इसके उपर हम ठंडा ठंडा mango flavor का custard डाल देंगे और इसको हम रजगुला और पिस्ता की कत्रन से गार्निश कर लेंगे तो यह देखिए बहुती स्वादिष्ट mango delight जो है वो बिल्कुल तयार है उमीद करूंगी कि आज का है मेरा वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा तो लाइक का बटन जरूर दबाईए वीडियो को अपने friends और family के साथ जरूर शेर कीजिए और यदि चैनल पर नए आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की कोई नई रेसिपी के साथ तब तकिलिया का बहुत बहुत दने वाग